जुन बाई दे जी ए ती दे दे जी नू केले मुना ही बोले मुना नू केले धन भरा बोले धनू केले हाती की नी बोले टेश आगस्ता बिहेचार टेश हरवता ही लगटे पीठीवी अधिक अंख लोग हाख खी ही रोईचिल संरजान तीने हखल उख्या बना हेवी द्रिश्चातु अर आजिए किसो उख्या बन करा संरजान त्री थे दिखेक दिखेक मुहुर्ट आज़ी दिखेक मुहुर्ट आ अठा चंगा चंची उख्यापन कोड़ेशे भालातर परा जक्खिन मेरी लोई संगर आरू याद की कोईब की खाकीब की ना खाकीब लगटे थे बिर्खेक मुहुर्ट आर कीशो फीडियो आपनागर आगट आजी एसेनेलर जोगेटे आर भी पाहिशन प्रक्छर जगेद कीशो कोठा पतार लोगे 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 तार उठ्ख्यापन कोड़ा कीशो द्रिश्चो आजे आको आमी साम एक निट आपनागर जोनाओ जे हेड इन्टोट अथा टेस अगस्तर जी होकल लोके साइच से अर तार्ट फितर अटो बहुते साबबान आसेल कारेंट और एहग पीजियो तो सब्सक्राइब भी सारे ते आले इस्टर यूटूब चैनल इस्टर फेस्बूक पेस्ट आण इस्टर वेप्सेदी दो होकल अबर पाब तेने हले आहक आमी उपटी जाओ आको हेड़ी खेक मुगोगर कर कहिटा मान फीजियो प्लिपली अबर आपना को एखन अबर आपना इस्टर आपना को आपना गुदियो शाई श्रूड अफ्मावियान से जोडने के लिए आप साधर आमंत्रित हैं। मैं पद्मदेव बिस्रा अपने को होस्ट स्रीमती आरुसी सेट के साथ आप सभी को और देश विदेश से जुड़े सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। 23 अगस 2023 आज की साम इसरो के वैज्यानिकों और सभी अंत्रिक्ष वैज्यानिकों के साथ लैंडर माडियूल को चंद्रवा के सतह पर उतरने के अइतिहासिक पलो को देखने के लिए तैयार और उत्सुक हैं। जी हां इसरो के गौरोपूर इतिहास में एक और अध्याय जुड़ने जा रहा है। और आज हम सब लोग इसके साक्षी बनेंगे। आप ए सारे विज्यूल्स अपने स्क्रीन पर इसरो के मिसन आपरेशन कॉम्पलेक्स यानि मॉक्स से देख रहे हैं। आप लोग इस अधिहासिक पल को इसरो के आफिसियल वेबसाइट फेस्बुक, ट्विटर और यूटूब पे भी देख सकते हैं। वेजार ट्विज्यूल्स सच्डजूलात इसरोय अन्रपर्डेहर हरीकटात अबस्थीतौं। स्यतिज्धवान महाकक्केंडर पराथ खबन कुरिशिल। संद्राजन थ्र मिसनर मुल्या त्रिट्टरिशिल। रीटू कोरिधल स्री बस्तवे आरू यार हन्सालाग होई से पी फिरा मुठिवेल संद्राजन्थी मिशनल अखमर स्यान्द तो आरू निटी हर्माउं जोरित होयाँ से त्यों इत्यों अपनालाके हकल बोर्ट तो न्यूस्चेनले होगपा संद्राजनल अर्थात इस्रोल य अधरियोट्यो अभगट होई से , मौक ह का virgin मिale। मूल्ठीम होई से सांच अंद्नमो चन्डाजन्थीर लेंदातोल नाम भीक्रम और लवारतोल नाम होई प्रज्जान। परदे संदर दक्खिनमेल्ट हफलतार अबटरान कर अरीशत, भारत पिठीवित पठमकन देख जे संदर दक्खिनमेल्ट अबटरान करें होएले. भारते संदर ए मिशनत अर्थात मिशनत्रीत मात्र सहपन्हर पुटिर खरस करे ए हफलता लाग खरे बलाए विक्षाम हमुए चंद्रजान ठी होईशे भारतर चितियोत संद्र मिशन यार पूर्बे दियाजर आज चनर बाईश अक्टबर चंद्रजान वान आरू मिशन्वजान 29 यलाय, संद्रजान चेर संद्रजान-न्र। मिशन प्रेरान करे चिलном कार्स है ल करे किया थीन। भूरी, भूरी, झुल। जुन बाई बेजी ये ती दे जुन बाई बेजी ये ती दे इलिप्टिकल आर्बिट में स्थापित कर दिया गया इस दौरान चंद्रमा के अधिक्तम उचाई को घटा कर 160 किलो मीटर कर दिया गया इस पूरी प्रक्रिया में प्रपल्सन माडियूल का लगभग 755 किलो ग्राम इधन का उप्योग हुआ और चंद्रयान 3 के बेगमान को लगभग 850 मीटर प्रसेकंड कम कर दिया गया लैंडर माडियूल को लगभग 150 किलो मीटर के सर्कुलर आर्बिट में स्थापित करने के बाद 17 अगस 2023 को प्रपल्सन माडियूल से अलग कर दिया गया अपना लैंडर माडल के आर्बिट को दो डूइबुस्ट मैनिवर्स के द्वारा 150 किलो मीटर के सर्कुलर आर्बिट से घटा कर 25 गुडे 130 किलो मीटर के एलिप्टिकल आर्बिट में स्थापित कर दिया गया इस दोरान यह भी सिनुष्चित कर दिया गया कि 800 न्यूटन के चारो थ्रेटबल थ्रस्टर्स पावर डिसेंट के समय किसी भी चुनवति का सामना कर सके इसलाओ के ऑटिО सम्ट गू इंटक तकिंट प्लार किस tailor एका त्छोली में अन्यूरी कहेंmus छुट्मव प्ली कंट टुब्टों कर स्ब्सरें में न्युक्रिया अनका को ए रख रदर मिय अनके खिए अर्थको न्यू स्बीस जिया घ्यान। आपना आमी खकोले जानो जानु अमा प्रिठी बिर शय्टा दीन सेंड़ आता दीन आरो शय्ट्राती संद़ आता दीन आर हैववबे जयों थेम्टव अगस्टर परा शंद़ दीन आवम भो हुईए अठात प्रिठी बिर 1210 दिन ताते ता दिन हबो, 13 अगस्तर परा है वावे, 13 अगस्तर चंद प्रिस्तर लेंड को इसेल बिख्ड़ होने अरु ज़्ड़ दिन पिषट और पिठी भी ज़्ड़ दिन पिषट और एद दिन पिषट एचे शेट संडर्ट ट्राथी और निखा हबो इसे शेयzek आपन के पिषट खी नाही होने मघ्वि क Après बिख्ड़ दिन पिषट और एद फेचे खी फीड़ को यो चैरा निखत प्रिस्तर पिषट तुभि विख्ड़ दिन अगसी बढ़ा भे प्रीट होई परीवा चंज़ तो बहुते प्रस्णप परेबा पारे जे चंज़ट बढ़ा ख़ड़ पराहिजु। यह रभाय प्रिज्यान हव्द तो आम्हकले जानों जह प्रइक्ण चैब रठ हो इसे ग्यान प्रिज्ञान हव्द ना अर्थ हो इसे ग्यान प्रिग्या से संग्र पिष्टर भाडवाइक प्रिख्या निरिक्षा शल्वार बभी दीजाइन करा आका सोशुक्या अभाय और थिर अभाय तो अजन माता साब्लीस कि नोग्रा आर ये रो भार कान ओड़ साइस्तु इसे एने करा जे 91.7 x 75.0 x 59.7 cm आकार साइ हुल ओकार बोगी हुल ब्राइब कर साबन करा आएसे आर यारे त्या नेदेगिशन केमेरा आएसे अवे एक बस्तुबू माने ए जानखन चनला किस्ता चली बोले ताक जिन फक्ती लागीबो सम्दान चनला किस्ता चनला के जान खहा हार नखन इस रागी बुम से भाली है आसे पावर डिसंट की यह सुरुवात हम कह सकते की बहुत ही सटीक और सधी हुई हुए जिसमें लैंडर अपने बेगमान को अनुमानी तरिक से घटा रहा है। The altitude of the lander module will reduce from 7.4 km to 6.8 km. During the next phase which is going to be the attitude hold phase. We can currently see that the altitude of the lander module is nearly 31 km. R.U.C.C. अभी हम इस Ground Trace को देखते हुए कह सकते हैं कि रफ ब्रेकिंग फेस की सुरुवात बहुत ही अच्छे तरीके से हुई है। आगे चलते हुए बढ़ रहा है। इस अच्छे मोड्यूल इस बीग अनलाइज़। इस लिए ग्राउंड से कोई कमांडिंग नहीं की जा रही है। इस दारान आपके स्क्रीन पे सारे डेटा इसरो के डीप स्पेस नेटवर्ट से रील टाइम में आ रहा है। इस मिशन में सेकेंड और थर्ड अरडर गाइडेंस पालिनमियल का प्रियोग हुआ है। जो की इनर्सियल थ्रस्ट और अंगल के हमेशा सुनिश्चित करेगा। जरे बेल्ट स्वेश्य के अरा इसना प्रियू खडिवेश्चित करेगा। जरे बार स्वेश्य में वर्यों के इन रहा है। it is continuously coming down , and the ALS had already been initiated one hour before the scheduled time of the power descent start. Following this, the throttle enable engine electronics module, the TEK-M, was switched on and the lander was oriented to the favourable attitude . इसो नोते लेंडर अरो रभरोर पस्ता भुद्धिलिक प्लेट असे जाक लेंडर मोदील मोदीले फुत्रश्टापन करा उसे रभरोर आलफा तोना एक्से स्केट्मितर बजहर करिश्ण में पुस्तर विजागरा अरो अधिक बिजिन करार दबे रहानी खंजिप्तिर इंफ लेजर इंदूस्ट ब्रेट्वाज कोड़ा स्कोप एस ऊंजर अधार। कि अरक पुलर मोदीब गढ़नी जोई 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 पे रगर विजहरे शंजांग आप ईतने माते लाज़ाए पकराइब करिए लेजर प्रेट्वेजर पर रामभायल्ट आप विजर लिए जयर दि प्लाजमा घनक्त अवे हमेर हो पड़िगाता हमों करिनात करिगा तो संधे जन थी ए खापनल लाई अना गदे दिवार जी ए सब्देदीन और है तीधिदीन सब्देदीन संदर अवे अवे यह हमेरिश आग दरा किमाल प्रेट से जगावा पाए आपलवाइँद पाई तिलो पॉपलेक सेखिता है। कि आपला पाइट प्लेक फ्लेक प्लेक प्लेक जड़रब यहुए। जो शंवर जान फिर जी पडेक्षेट नोई संवर नामीशे वे हखलो पडेक्षेट हखल हो आए अमालो एथाद भरभभभभभव लगटे हां भी शलो एक नतिम बालता को है अनक ची बाहता है आमात मानद चीवणाद अधाद मानद आप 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 अधिव ही भी जाद पर आप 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 को ईछाए लिग्ए असर और आज शो फिर फिर लल्गर्वना कोशे अनन गनेलग द्याहार रोगव ए चिते पीन ब्रहभव कोने को अप्रानी की ऐसे की निया अप्कल अभर ज़नार अब तक के आकड़ी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि लाइंडिंग पूरी तरह से नामिनल है यहां पर हम देख सकते हैं कि अब तक कम होती हुए दिख रही है यहां पर हम देख सकते हैं कि होरी जेख रही है For the viewers who have joined now, we are in the power descent phase and we are in the rough braking phase which is the first phase of the power descent. We have currently travelled a downrange of 697 kilometers and the downrange that has to be travelled during this phase is 713.5 kilometers. जी हां अभी आप देख सकते हैं कि लैंडर की होरिजन्टल विलोस्टी लगवग लगबस साथ सो बीस मीटर परतिसेकेंड हो गई है लगवग लगवग हमें कह सकते हैं कि 900 मीटर पर सेकेंड विलोस्टी को कम किया जा चुका है at the same time we can see the altitude of the lander is just 17.8 km from the moon surface which is going to be around 7.4 at the end of the rough breaking phase is phase के बात हम जाएंगे towards the attitude hold phase where we will be expecting sensor update from the laser and car band altimeters we can see the visualization of the lander module moving towards the moon's surface the current altitude is nearly 15.2 km and the distance travel is 754 km we can also see the image that the lander imager camera has been providing जी हाँ इस रफ ब्रेकिंग फेस के दवरान 800 newton के चारो थ्रोटवल इंजन अपने कार्य को पूरी तरह से अंजाम दे रहे हैं और लैंडर के horizontal velocity को लागातार कम कर रहे हैं अब तक लैंडर लगवग लगवग अपने 75-80% की यात्रा को पूरा कर चुका है अब खर लगवग बेट हैंडर लगवग बेसरे कि छोपने नाटेट बाकिंगी इसका फिर बाकिंग कर इसंगी अजन इन खर लगवग चुका हैंडर को अब्र मेर्यार के आप फिर यहांड खांव पूर बैश्छ मेर्स थ्रह अपनिब पनेर अफ इन इन दो पूर्वग जी हाँ आरुसी अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकती है कि जो करेंट आल्टिटूड है चंद्रमा के सतह से लगभग लगभग दस किलोमीटर के आसपास है जी हाँ हम अपने जी हाँ हमारे प्रधान मंत्री जी स्री नरिंद्र मुझी जी हम सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए दक्षडी अफरीका के जोहानस बर्ग से जुड़ गए हैं जी हाँ आपे देख सकते हैं आई-टीटूड होल फेस भी बहुत ही आसाहाँ है प्रधानी से लैंडर फेस ने पार कर लिया है और अब फाइन ब्रेकिंग की सुरुवात हो चुकी है अभी हम यह देख सकते हैं कि लैंडर की उचाही लगभग पांच दसमलो छो किलो मिटर है जो कि इस फेस के उपरांत लगभग लगभग 800 मिटर हो जाएगी यहां जैसे कि आरुशी जी ने बताया लगभग तीन मिनट के उपरान, लांडर की हाइट लगभग 800 मेटर वरतिकली होगी, और यहां पे लांडर की होरिजनल विलोसिटी, वरतिकल विलोसिटी, इवन दाउनर रंज भी लगभग लगभग सुन्ने होगा. We can see the visual of the Lander module, and we can see that the downrange traveled is nearly 831 km. जी हां, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, कि Lander की उचाई, अब चंद्रमा के सता से लगभग 3 km से कम हो चुकी है. We are very close to the moon's surface, nearly 2.6 km as we can see. We are nearing the final phase of the power descent, which is going to be the vertical descent phase or the local navigation phase. जी हां, अब हम fine breaking ways के एकदम खरीब आ चुके हैं, आप तालियों के गड़गड़हट से सुन सकते हैं, कि हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सफलता पूर्वक हासिल कर लिया है, और अभी हम vertical descent phase में आ चुके हैं, जिसकी सुरुवात भी बहुत ही अच्छे डंग से हो चुकी हैं. कि अञे हैं, हूभूआँ पालस बिदके सकते हैं, आपने तील में आपने हैं, आपे संसले की क lässtथने कि बहुत हूँने, ह diferentes पूरिक का aτε समस्तूपण की सकते हैं, आप समस्तूद में खिसा हम विल देना बहूपझ परमेचिजूने, जी आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लैंडर क्या हाइट लागातार कम होता जा रहा है इस समें हम लैंडिंग साइट के जस्ट उपर है और इस से पहुचने के बाद लैंडर अगें लगवाद बीस से बाइस से के लिए होवरिंग करेगा we are above the landing site the horizontal as well as the vertical velocity is now being constantly reduced and the lander module has begun its descent towards the landing site जी हाँ अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं यह जो पत्निर धारित किया गया है लैंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगवग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं कि हम लगवग लगवग 150 मीटर की उचाई पे हैं चंद्रमा के सताप से कर देख सकते हैं जो के से कंप्लीट होने के बाद इन सारे बैग्यानिकों के द्वारा की जा रही है जी हाँ अगर थिर से ध्यान से देखें तो आल्टीटुड पुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगवग लगवग 135 मीटर की उचाई पे हैं जी हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की बात है हिंदी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के बेजी ए तीडे बेजी नू केले मोनाही बोले मुना नू केले धन भरा भोले धन नू केले हाती कीनी बोले हाती नू केले तूथी पूरी बोले हाती तूथी पानी राम भर लोई जाए आली बात तूर मान भू भूरे घुरी घुरी साए जुन बाई बेजी ए तीडे जुन बाई बेजी ए तीडे आली ए तूर में आली ए तीडे